तो हेलो एवरीवन, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के बारे में। जैसे कि आप लोग को मालूम है, कल के डेट में इंडिया सरकार ने स्नैक वीडियो एप्लीकेशन बैन कर दिया इंडिया में, ठीक है। उसके साथ 43 एप्लीकेशन बैन हो गया है, ठीक है। उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, मतलब पूरा एप्लीकेशन और कौन कौन सा बैन हुआ है वो लिख के बता दूंगा, वहां से आप सिंपली चेक कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे केवल स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के बारे में। इसके पीछे मतलब क्या राज है, क्यों ये एप्लीकेशन बंद हुआ, क्योंकि काफ़ी लोग का ये मानना था कि ये स्नैक वीडियो इंडिया एप्लीकेशन है, ठीक है। लेकिन आप लोग का मालूम होगा इससे पहले भी बहुत सारा एप्लीकेशन बैन हो गया है जो चाइनीज़ का एप्लीकेशन था। इसी तरीके से ये भी एप्लीकेशन एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है, इसलिए बैन हो गया आगे सिक्योरिटी को वजह से, क्योंकि सिक्योरिटी में मतलब थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था, इसीलिए यहाँ से ये एप्लीकेशन बैन हो गया, ठीक है। आगे चल के बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें काफ़ी लोग का ये मानना था कि ये इंडियन एप्लीकेशन है, क्योंकि ये स्नैक वीडियो नाम हो गया, क्योंकि इसका अगर जो मानोगे तो इसका जितने भी एजेंसीज हैं तो सब एजेंसी इंडिया के हैं, और जितने यहाँ पे क्रिएटर हैं तो पूरा क्रिएटर यहाँ पे अपने इंडिया का लगभग मैं ऐसे गेस करूँ तो 70 परसेंट के ऊपर क्रिएटर यहाँ पे इंडिया ही के हैं, ठीक है। तो इसीलिए काफ़ी लोग का कंफ्यूज था, ठीक है, कि मतलब ये इंडियन एप्लीकेशन, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। इससे पहले जो बैन हुआ था कुछ एप्लीकेशन, तो वहाँ पे लिस्ट में आया था, आप लोग क्या पता हो सकता है देखे होंगे क्वाई ऐप का, ठीक है। तो ये एक क्वाई ऐप है, ठीक है। इसका आइक्लोन बना के मतलब उसका नाम वगैरह लोगो वगैरह चेंज करके फिर ये स्नैक वीडियो पे आ गया। तो उस लिस्ट में इसका भी नाम था कि क्वाई ऐप बैन हो गया। अब क्या पता क्या करके ये मतलब नाम वगैरह चेंज करके और एप्लीकेशन थोड़ा सा मतलब मॉडिफाई करके फिर ये स्नैक वीडियो बन गया। आने वाले इस समय में स्नैक वीडियो काफ़ी पॉपुलर हो गया। इसका अभी 100 मिलियन से ऊपर इसका यूजर्स हैं यानी डाउनलोडर्स हैं, ठीक है। और इसमें काफ़ी लोग वीडियो मतलब पोस्ट करते हैं, शॉर्ट वीडियो एप्लीकेशन है, और काफ़ी यहाँ पे तेज़ी से वायरल भी हो रहा है। और यहाँ पे एजेंसी ये लोग ज्वाइन करके और काफ़ी पैसे भी मतलब दे रहे थे। इसमें कई तरीके का मैंने इससे पहले कई वीडियो बनाया था इसका सैलरी सेट के ऊपर लेके और इसका मतलब एजेंसीज के ऊपर लेके कैसे एजेंसी से ज्वाइन करना है, बहुत कुछ मैंने बताया था, ठीक है। मेरे संपर्क में मेरे फ्रेंड का भी एजेंसी इसका था, ठीक है। लेकिन अभी क्या कर सकते हैं, इंडिया गवर्नमेंट ने इस एप्लीकेशन को बैन कर दिया और इसके साथ में 43 एप्लीकेशन को बैन कर दिया, ठीक है। अब बैन करने का रीज़न यही है कि जो मतलब सिक्योरिटी को जैसे, क्योंकि चाइनीज़ एप्लीकेशन है इसलिए सिक्योरिटी कहीं मतलब मिस ना हो, इसीलिए मतलब ये एप्लीकेशन बैन हो गया, ठीक है। तो आप लोग का मतलब सुन के कैसा लगा, अच्छा है या ख़राब? और दूसरी बात यहाँ पे बताना चाहूँगा, जितने लोग अगर जो स्नैक वीडियो यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो उनका बस एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। अगर जो जो भी लोग लाइव करते थे तो उनका कुछ जो भी गिफ्ट आता था तो कुछ मतलब वॉलेट में शो करता था, ठीक है, वॉलेट में डॉलर के रूप में आता था, ठीक है। तो अभी तो 24 से 36 घंटे तक का टाइम होगा सर्वर से डिलीट होने का। कुछ लोगों को तो उड़ गया सर्वर से, लेकिन कुछ लोगों का बाकी है अभी, ठीक है। तो हो सकता है चौबीस छत्तीस घंटे में ये सर्वर द्वारा बैन हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो इससे पहले मैं बता दूं, अगर जो आपके वॉलेट में अगर जो कुछ डॉलर पड़े हैं, ठीक है, अगर जो लाइव करते थे या जो भी गिफ्टिंग मिलता था तो कुछ डॉलर पड़े हैं तो सिंपली आप विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। अगर जो आपको विड्रॉ करने में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है या विड्रॉ नहीं हो पा रहा है या आपका सर्वर से बैन हो गया, विड्रॉ नहीं हो पा रहा है, तो मेरे डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का लिंक है, वहाँ पर ज़रूर हमसे कॉन्टैक्ट करना, मैं आपके वहाँ से पैसे निकलवा दूंगा एजेंसी के थ्रू, ठीक है। बस इस वीडियो में बताने का यही मकसद था, ठीक है। अगर जो मैं सबसे अच्छा आइडिया देना चाहता हूं कि अगर जो देखो आप जो भी एप्लीकेशन शॉर्ट वीडियो में अगर यूज कर रहे हो, ठीक है, आगे चल के ये एप्लीकेशन दवा कर रही है कि नहीं मैं इंडियन एप्लीकेशन हूँ, यहाँ से यूज कर लो फिर ये बंद नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है। आप सिंपली देखो, आप सिंपली अगर जो शॉर्ट वीडियो इतना ही बनाना है, पॉपुलर होना है या पॉपुलर आप हो, तो सबसे अच्छा है यूट्यूब पे आ जाओ। यूट्यूब पे क्या है कि अगर जो यूट्यूब पे भी शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन दे दिया, ठीक है, वहाँ पे भी शॉर्ट वीडियो अगर जो बना सकते हो तो वहाँ पे भी सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो। आगे चल के अगर जो अच्छे अच्छे वीडियो डालोगे तो हो सकता है मोनिटाइज भी हो जाएगा, यहाँ से भी पैसे अर्निंग कर सकते हो। या इंस्टा पे जाओ, रील्स बनाओ, ठीक है, वहाँ पर भी शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन दे दिया है रील्स का, ठीक है, वहाँ से भी बना के अच्छे खासे पॉपुलर हो, हो सकते हो, ठीक है। ये छोटे छोटे एप्लीकेशन जो भी है ना कि ये लोग दावा करते हैं हम इंडिया से हैं, हम यहाँ से हैं, हम वहाँ से हैं, लेकिन कुछ कुछ ऐसे एप्लीकेशन था जिसका दावा था कि हम सिंगापुर से हैं, यहाँ से, लेकिन उनका जो भी लिकर था, मतलब जो भी इनका हैंडल करते थे एप्लीकेशन का, वो चाइनीज़ से है, ठीक है। इस वजह से एप्लीकेशन सब एप्लीकेशन यानी इंडिया से बैन हो रहा है, ठीक है। और सब पे वही मतलब ऑप्शन आ रहा है कि सिक्योरिटी की वजह से हम क्या विश्वास कर सकते हैं मतलब चाइना पे, ठीक है। कभी वायरस छोड़ा है, कभी कुछ कर रहा है, तो क्या भरोसा है मेरा सिक्योरिटी के साथ भी खेल जाए। काफ़ी लोग का ये मतलब अनुभव, मेरा सिक्योरिटी क्या जाएगा। भाई एक चीज़ ये बता दो, अगर सिक्योरिटी का मतलब देखो, आप कोई सा भी एप्लीकेशन यूज करते हो, ठीक है, यूज करने के बाद से जो भी आप उसमें अपना कॉन्टेक्ट नंबर डाल के अगर जो उसको वेरीफाई करते हो, ठीक है, या अपना ईमेल डाल के उसको वेरीफाई करते हो, ठीक है, आप सब चीज़ का परमिशन देते हो, तो उसका मतलब समझते हो बहुत बड़ा सिक्योरिटी है, ठीक है, अगर जो समझने लगो तो, ठीक है। जिस एप्लीकेशन पे आप कॉन्टैक्ट नंबर या ईमेल डाल के आप वेरीफाई कर रहे हो, ये पूरा बायोडाटा उस एप्लीकेशन के पास जाता है जो उसका ओनर है, ठीक है, वहाँ पे जाता है। अब हो सकता है आपका ये डाटा कहीं लीक हो जाए, ठीक है, मान के चलो एग्जाम्पल के तौर पे जिस कॉन्टैक्ट नंबर से आपने स्नैक वीडियो वेरीफाई किया, ठीक है, उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आपका बैंक अकाउंट का डिटेल मतलब आपके बैंक में रजिस्टर्ड है, हो सकता है कहीं लीकर ने लीक कर लिया या आपका फिर से यहाँ से बैलेंस, बाकी समझ सकते हो, ठीक है। तो इसी सिक्योरिटी का मतलब ये नहीं है कि पूरी देश की सिक्योरिटी है, आपका सिक्योरिटी से लेके पूरी देश के, क्योंकि इसमें आर्मी भाई लोग भी काफ़ी लोग हैं और काफ़ी मतलब सरकारी कर्मचारी भी हैं जो लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसा करने से पूरी अपने इंडिया का खतरा हो सकता है आगे चल के, तो इसीलिए बैन अगर जो हुकूमत कर दिया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, और बैन होना ही चाहिए, इस पे तो मैं एग्री हूँ, आप लोग क्या कहते हो, ठीक है। और जिसका भी बैलेंस अगर जो फंसा होगा तो उसमें ज़रूर संपर्क करना, ठीक है, उसका बैलेंस निकल जाएगा। ओके, थैंक यू, बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।